Hello and welcome to BHADURI FOUNDATION. BPSC परीक्षा सिक्सटी सेवन्थ Paper LEAK हो गया है। सेट सी के 150 क्वेश्चन पहले लीक हो गए थे, वायरल हो रहे हैं सोशल मीडिया पे। 6 लाख से ज़्यादा कैंडिडेट इसमें बैठे थे जिनका भविष्य बिल्कुल बर्बाद हो गया, उनका टाइम बर्बाद हो गया, उनका पैसा बर्बाद हो गया। कुछ करप्ट ऑफिसर्स, कुछ ऐसे लोग जो मनी मॉन्गरिंग है, उन्होंने ये भी नहीं सोचा बच्चे कैसे तैयारी करते हैं, कहाँ से आया बच्चा, कोई दिल्ली से जा रहा है, कोई कहीं से जा रहा है, पैसे की प्रॉब्लम है, एज ख़त्म हो रही है, कोई नहीं सोचता। 11:40 पे ही Paper LEAK हो गया था। अभी तो प्रशासन ने Paper cancel करने से भी मना कर दिया है, देखो क्या होता है, लेकिन कैंसिल होना भी मुश्किल है। कोर्ट में भी जाएंगे बच्चे, अलग-अलग तर्क दिए जाते हैं कि कैंसिल तो, अ, Paper LEAK तो साहब एक सेंटर पे हुआ है। अरे एक सेंटर पे नहीं, सोशल मीडिया पे लीक होने का मतलब होता है ग्लोबलाइज लीक, लीक हो गया पेपर। लीकेज का भी ग्लोबलाइजेशन हो चुका है आजकल। एक बाई एक मिनट में पेपर कहाँ से कहाँ पहुँच जाता है। तो बहुत ही दुख की बात है सभी कैंडिडेट्स के लिए who are directly related with BPSC और who are indirectly related। सभी पेपरों का ये हाल है, चाहे UPPSC लगा लो, चाहे BPSC लगा लो, चाहे SSC लगा लो। अब टाइम आ गया है कि इस देश में एक national policy on paper leakage बनाई जानी चाहिए। मतलब इतने पेपर ज़्यादा, इतने Paper LEAK हो रहे हैं कि एक नेशनल पॉलिसी बनाई जानी चाहिए कि साहब अगर Paper LEAK हो जाए तो क्या करना है। अभी तो कुछ पता ही नहीं, सब ब्लाइंड है। जैसे ही Paper LEAK हो, Paper cancel होना चाहिए, क्योंकि सोशल मीडिया के ज़माने में तो पेपर एक सेंटर आरा में कैंसिल, अ, लीक हुआ है, आरा में नहीं हुआ, पूरे Bihar में लीक हो गया वो। Paper leakage is a criminal offence, wastage of human resources and national talent also. It is economic loss to the country. बहुत गलत बात है, बहुत गलत बात है। There should be zero tolerance on this issue. All corrupt officer should be booked under IPC 381 and 418 and 420 and other relevant section of the IPC. और सभी aggrieved candidates को एक हो जाना चाहिए। All aggrieved candidates should fight back this menace of by uniting themselves and file a suit against the government seeking compensation for wastage of time and their money. BHADURI FOUNDATION आपके साथ है, कैंडिडेट्स के साथ है, हमेशा खड़ा रहेगा। Subscribe this channel to get all updates on this issue. आज बहुत ही दुखी, दुखी हूँ मैं, सॉरी।
What should be the course of action on leakage of paper, ये हम बाद में बात करेंगे, पहले तसल्ली से देख लेते हैं। अभी बच्चे पेपर दे के आए हैं, रेस्ट करो, ज़्यादा टेंशन मत लो। क्या करना, जो हो गया हो गया, देखते हैं इस पर क्या हो सकता है, लेकिन लड़ना ज़रूर है। सब कैंडिडेट से एक हो जाओ, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन में तो यूनिटी है, एडमिनिस्ट्रेशन तो एक दूसरे को बचाएगा, कैंडिडेट्स स्कैटर्ड है, कैंडिडेट्स को अपनी यूनिटी दिखानी है। Thank you.